दोस्तों आज की जो वेकेंसी है वो बहुत ही खास रहने वाली है आपको अपनी स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा यहां सुपरवाइजर एन लाडिंग सुपरवाइजर और Gra어지委 इंजीनियर ट्रेनी के लिए इंजीनियर के लिए बहुत ही अच्छी वेकेंसी आई है अगर पे अभी बिल्कुल नेया है या आप पुराने भी है तो कमेंट सेक्षन में अपनी ब्रांच और पास आउट इयर मैंसन जरूर कीजिएगा वीडियो को पूरा देखिएगा ध्यान से देखिएगा एपलाई भी करके बताया है सारी वेकंसी ट्रेनीज के लिए और मतलब आप 2022 पास आउट है या 2023 में पास आउट होने वाले है इसके साथ साथ जो एक्सपीडियन्स है उनके लिए भी वेकंसी है वीडियो को ध्यान से देखिएगा पूरा देखिएगा तभी समझ में आप आएगी अब बात करते हैं कुछ अरजेंट चीजों के बारे में आपकी जॉब के बारे में आपकी रिक्रूट्मेंट के बारे में आपकी अपॉर्चुनिटीज के बारे में दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है मैं हर एक वीडियो में आपको कुछ ना कुछ ऐसा बताता हूँ जिससे आपका बेनिफिट होता है तो जो उन पे करता है उन बातों पर अमल करता है तो उसके लिए साइदी कुछ ज़्यादा टफ भी नहीं होता है कोई भी चीजे मानना आपको मैं बता दू कि अपॉर्चुनेटी किसके लिए आई है कैसे आई है कैसे इसमें अप्लाय करना है उससे पहले मैं आपके कुछ काम की चीजे बता देता हूं सबसे पहले तो यह दोस्तो एक चीज आप समझीएगा कभी भी आपने देखे भी होगा अपनी लाइफ में मान लीजिए आपका नाम है राम और आपका फ्रेंड का नाम है श्याम ठीक है सिभ्ड राम के वी 60% मार्क से स्याम के भी 6 Ipc College से पढ़ा उआ है राम ने भी उसी स्ट्रेम से सिए्विल से ही की है नगर राम की बीन प्लेसेंट confess और श्याम की भी नहीं हुई बट आपने सम्टाइम्स देखा होगा कि श्याम की जॉब लग गई और श्याम की जॉब लगी 30,000 पर मन्त पे और स्राम की जॉब लगी 15,000 पर मन्त पे तो यह क्या क्राइटेरिया है कि भाई दोनों बंदे एक साथ पढ़े एक परसेंटेज ए एक क्राइटेरिया एक फुल्फिल्मेंट तब भी इतना डिफरेंस हाउट इस पॉसिबल यह दोनों चीजे मैं आपको क्यू बोल रहा हूं क्योंकि मैं भी सम्टाइम्स रिक्रूट सेक्षन में जाता हूं जहां रिक्रूटर करते हैं हम भी इंटर्व्यूज लेते हैं सम attitude का मतलब है कि आपका positive attitude आपका positive behavior आपका बैठने का तरीका आपका उठने का तरीका आपका बात करने का तरीका यह एक इंजिनियर का होना चाहिए second है आपके skills and third है आपका resume format तीनों चीजे starting में freser के लिए यही matter करती है आपने इन तीनों चीजों पर work कर लिया आपको मैं बताऊं कि उस company का जो freser के लिए highly package होगा वो साथ आपको मिल सकता है यह मैं आपको guarantee लिखके देदा हूं 100% अब आप बोलेंगे यह resume पे कैसे work करें यह skills पे कैसे work करें attitude पे कैसे work करें सबसे पहले तो मैं बता दूँ attitude पे work करने के लिए attitude always positive रखिए और जादा स जादा चीजों को बर्दास करने की कोशिश कीजिए second आगे skills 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 मतलब आपको क्या चीज आती है क्या नहीं आती है जब आपके पास कोई practical experience नहीं है तो skill का matter ही नहीं होता है but some skills are always be available और skills क्या है कि skills जो basic skills है like आपको computers आना चाहिए ठीक है इसके साथ साथ आपको जो भी related software है माल लीजिए आप mechanical branch है माल लीजिए आप civil branch है आपको AutoCAD, stud pro यह basic skills आनी चाहिए जो आपके resume में आपके पास एक extra चीज़े हो जाएंगी जिससे like आप design में भी जा सकते हैं थार्ड आगे आपका resume format दोस्तों वैसे तो मैंने अपने telegram channel पे resume format बना के दे दिया है लेकिन जिन को branch related चाहिए दोस्तों comment section में अपनी branch और pass out year mention कर दीजिएगा मैं अपने telegram channel पे डाल दूँगा तो आपको क्या कर लेना है comment section में branch और pass out year mention कर देना यह थी आपके लिए informative अब बात कर लेते हैं vacancy के बारे में दोस्तों जैसे ही हम vacancy के section पे जाते हैं या फिर कोई भी हम यह यहां एक बार check out करते हैं तो यहां latest opportunity open के आ जाती है यह opportunity कहां से आई है सबसे पहले तो मैं बता दूँ यह आई है Tata electronics की तरफ से जी हां Tata electronics Tata electronics की तरफ से यह बहुत ही अच्छी recruitment आई है अब Tata के बारे में आपको ज्यादा briefly describe करने की जरूरत मेरे को नहीं लगती है तो यह जो vacancy आई है इसमें बहुत सारी branches बहुत सारे streams बहुत सारी eligibility है यहां मैं आपको बताऊंगा सबसे पहले बता दे तो जो starting में भी बताया था graduate engineer trainee के लिए vacancy निकल के आ रहे है 19.1 को vacancy आई है और इसमें क्या-क्या मांगा गया है B.E.B.Tech in mechanical, macrotonics, industrial, production, chemical इसके साथ साथ graduate year 2022 और 2023 वालों को यहां high priority दी गई है याद रखिएगा 2022 2023 वालों को high priority दी गई है अगर बात कर लेते हैं required skills की strong analytic and problem solving skills चाहिए strong supervisory and leadership skills चाहिए knowledge of the core subject like जो core subject होते हैं जैके जब आप मैंने बोला ना skills के बारे में अभी मैंने आपको वीडियो को बताया था skills के बारे में तो दोस्तों वो skills आपको जैसे basic knowledge होती है अगर किसी बड़ी company में आप जाना चाहते हैं like Tata हो गया, L&T हो गया, Dalmia हो गया, Idaani हो तो भाई यहां तो आपको education पर ध्यान दिया जाएगा, ऐसा नहीं है कि आपको बोलते के साथ ही यहां चीजों को manage हो जाएंगी, दोस्तों यहां आप ध्यान दिया ही दिया जाएगा, तो यहां आप देखेंगे solid mechanics, mechanic design, manufacturing process, यह सभी चीज़े आनी चाहिए, इसके साथ साथ प्रोग्राम, coordination, customer communication, यह सभी आना चाहिए, इसके साथ साथ future ready, teamwork, agility, computer empathy, purpose, proposition of goals, यह सभी चीज़े आपको आनी चाहिए, डारेक्ट आपको apply करना है तो आपको नीचे ही apply का section भी मिल जाएगा, बात कर लेते हैं apply करने की, तो दोस्तों आपको यहां, इनका यह एक page है, यहां से email ID और password डालके, अब जो channel, जो अभी तक आज तक किसी ने Tata Electronics open करके नहीं देखा है, वो जो है, इसको sign up करके apply कर दें, जैसे ही आप इसमें sign up करने के बाद आगे आएगे, तो आपको यहां सबसे पहले अपना CV अपलोड करना होगा, दोस्तों CV के regarding मैंने सबसे पहले आ format डाल दिया है, वहां जाके आपको CV भी मिल जाएगा, इसके साथ साथ आपको नाम, अपना mobile number, यह सभी डाल देना है, more information में आप जेंडर है, address, यह सभी डालके यहां आगे इसको save next कर दीजेगा, जैसे ही next करेंगे, आपको यहां कोई भी data आपके सामने open होके आजाएगा महां आपसे cover letter की demand की जाएगी, cover letter डाल दीजेगा, अगर आपको कोई जानने वाला है, TATA में, तो आप यहां TATA में डाल सकते हैं, कि हां मेरा non-cup person है, यह थी आपके लिए information, अब बात कर लेते हैं दोस्तों, जो काम की information रहने वाली है, like आपकी और कौन सी vacancy आपके काम की है दोस्तों, जैसे कि मैं आपको बताऊं, जैसे ही आप return list पे आएंगे, तो यहां आपको latest opportunity open होके आ जाएगी, कौन-कौन सी opportunity भाईयो, यहां आपको नजर आ रहा होगा supervisor से, देखे, supervisor injection molding, supervisor injection molding, इसके साथ-साथ, और भी supervisor, fixture, clip, इसके साथ-साथ, engineer, plant maintenance, कौन-कौन से, electrical, mechanical, vision, दोस्तों, engineers के लिए भी vacancy निकल के आ रही है, बहुत सारी, अब यहां कोई जा, देखे, B.E.B.T.E.C. वालों के लिए दो साल का experience और डिप्लोमा वालों के लिए भी, तो डिप्लोमा वाले experience वाले eligible हैं, और B.T.E.C. वाले freshers वाले eligible हैं, तो डिप्लोमा वालों के electrical, mechanical, macrotonics, दोस्तों, 2-5 साल का experience कोई जादा नहीं होता है, वीडियो को पूरा देखा है होगा, तो वीडियो को like करके बिना मज जाईएगा, यह थी आपके लिए बहुत informative वीडियो, अगर वीडियो अच्छी लगे, अपने दोस्तों तक share ज़रूर करें, मिलते हैं, नेक् तक के लिए, जय हुनु